नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मैं रानी गुप्ता आपके साथ और बड़ी खबर सामने आ रही है। आपको बता दें कि लाइव शो के दौरान ही Arvind Kejriwal को बहुत बड़ी फजीहत का सामना करना पड़ा। इस दौरान वहां पर मौजूद छात्रों और टीचरों ने ये मुद्दा उठा दिया कि दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर शिक्षकों को ना तो फंड मिल रही है और ना ही सैलरी मिल रही है, जिसकी वजह से शिक्षक लगातार धरने पर बैठे हैं और इस चीज की वजह से वहां के छात्रों में पढ़ाई को लेकर के बाधा उत्पन्न हो रही है। जिसके जवाब में Arvind Kejriwal कहते हैं कि नहीं, मुझे इसके बारे में कुछ नहीं पता है। दरअसल आपको बता दें कि ये जो ट्वीट है वो ज्यादा वायरल हो रहा है इस वक्त और BJP नेता परवेज साहिब सिंह ने ये वीडियो ट्वीट करते हुए बड़ा आरोप Arvind Kejriwal पर लगा दिया और ये कहा कि दिल्ली यूनिवर्सिटी के शिक्षकों को फंड नहीं मिल पा रहा, सैलरी नहीं मिल पा रही और इस वजह से वो धरना दे रहे हैं और इससे छात्रों की पढ़ाई में बाधा उत्पन्न हो रही है। लेकिन Arvind Kejriwal इस दौरान ये कहते हैं कि मुझे इसके बारे में कोई आइडिया नहीं है, लेकिन Arvind Kejriwal को ये जरूर पता है कि सीबीआई की अगली रेड कहां होगी और कौन सा नेता गिरफ्तार होगा। आपको बता दें, इसी के साथ ही उन्होंने एक वीडियो क्लिप भी शेयर किया है जिसमें साफ-साफ सुना जा सकता है कि जब Arvind Kejriwal NDTV में अपने शो द एके ब्लूप्रिंट नाम से शो था और इसमें अपना इंटरव्यू दे रहे थे और इस दौरान दो पत्रकार उनके साथ स्टेज पर मौजूद थे और Arvind Kejriwal को सवालों के जवाब दे रहे थे। इसी दौरान कुछ छात्र और टीचर ये मांग उठाते हैं और ये कहते हैं कि दिल्ली के अंदर शिक्षकों की कंडीशन बहुत खराब है, उनको वेतन और सैलरी नहीं मिल पाती है टाइम टाइमली, जिसकी वजह से वो धरना देने को मजबूर हैं और इससे छात्रों की पढ़ाई में बाधा उत्पन्न होती है। लेकिन Arvind Kejriwal कहते हैं कि मुझे इसके बारे में कोई आइडिया नहीं, मैं इसको देखूंगा और इसकी समाधान करने की कोशिश करूंगा। और इसी के बाद ही देखा जाता है कि उन छात्रों और शिक्षकों को शांत करा दिया जाता है। लेकिन अब ये मुद्दा तूल पकड़ने लगा है। इसी के साथ ही आपको बता दें कि पिछले कुछ दिनों पहले एक वीडियो हमने इसी पे बनाया था कि कैसे Arvind Kejriwal जो हैं लगातार दिल्ली के जो प्रोफेसर हैं, शिक्षक हैं, उनकी सैलरी में कटौती कर रहे हैं, उनको वेतन नहीं दे पा रहे हैं, जिसकी वजह से वो धरना दे रहे हैं। और इससे संबंधित वीडियोस भी सामने आए थे जिसमें कि जो प्रोफेसर हैं शिक्षक महासंघ के जो अध्यक्ष हैं और पूर्व अध्यक्ष रहे हैं, उन्होंने खुलकर इस बारे में बात की है और उनका यही कहना था कि दिल्ली में ये जो चीज़ें हैं वो अभी कुछ दिनों से नहीं बल्कि पिछले चार पाँच सालों से ये जो चीज़ें हैं वो प्रोफेसर और शिक्षकों को फेस करना पड़ रहा है और ये वेतन में कटौती कोई नई बात नहीं है, ये पिछले तीन चार सालों से ऐसे ही हो रही है कि Arvind Kejriwal दिल्ली में मौजूद शिक्षकों को पूरी तनख्वाह नहीं दे पाते, उनकी फंड में कटौती की जाती है, जिसकी वजह से शिक्षक ने दिल्ली के डेप्यूटी सीएम Manish Sisodia और इसी के साथ ही दिल्ली के सीएम Arvind Kejriwal इन दोनों ही घरों के पास धरने दिए, लेकिन इसका कोई फायदा नहीं हुआ, कोई भी उन्हें सुनने के लिए नहीं आता। ये बड़ा इल्जाम लगाया गया था प्रोफेसर्स के द्वारा, लेकिन Arvind Kejriwal इस शो में ये कह रहे हैं कि मुझे इसके बारे में कोई आइडिया नहीं, मैं इसको जरूर देखूंगा और इसकी समाधान करने की कोशिश करूंगा। इसी के साथ ही आपको बता दें कि लगातार इस वक्त ये मामला बढ़ता ही जा रहा है कि आखिर क्यों टीचर्स के फंड में कटौती की जा रही है Arvind Kejriwal के सरकार में। और इसी के साथ ही इस शो में उन्होंने कई सारी बातें की, क्योंकि शो का ही नाम ही था द ए के ब्लूप्रिंट, जिसमें कि वो आने वाले चुनाव को लेकर के और delhi model को लेकर के बातें करते हुए दिखाई दे रहे थे। लेकिन छात्र जो हैं उन्होंने delhi model और Arvind Kejriwal की फजीहत कर दी और उनकी बोलती भी बंद कर दी इस इंटरव्यू के दौरान। इसी के साथ ही कई लोगों ने कई सारे सवाल इस दौरान किए Arvind Kejriwal से। कहीं ना कहीं Arvind Kejriwal इन सवालों का जवाब देने में असमर्थ भी दिखाई दे रहे थे। एक ने तो यहां तक पूछ लिया कि आप सारी चीजें फ्री में देने का जो बात है वो करते हैं, फ्री शिक्षा, फ्री बिजली, फ्री पानी, फ्री इलाज, लेकिन ये सारी चीजें कैसे पॉसिबल होती है? तब Arvind Kejriwal कहते हैं कि हम कट्टर ईमानदार हैं, हम भ्रष्टाचार नहीं करते, जिसकी वजह से ये सारी चीजें हम लोगों को दे पाते हैं। हमने स्कूल बनाया, मोहल्ला क्लिनिक बनाया, लेकिन अगर सच्चाई देखी जाए तो अभी तक दिल्ली में एक भी नया स्कूल नहीं बनाया गया है, पुराने ही स्कूलों को रिनोवेट कराया गया है। ये दिल्ली की ही जनता का कहना है। इसी के साथ ही उनके घरों में पीने का स्वच्छ पानी भी नहीं पहुंच पाया है आज की डेट में। और अगर मोहल्ला क्लिनिक का बात करें तो वो भी सच्चाई लोगों के सामने है। और एजुकेशन मॉडल की बात करें तो अभी पिछले ही दिनों एक वीडियो काफ़ी ज़्यादा वायरल हुआ था, जिसमें यह देखने को मिला था कि कैसे जो छात्र है वो एक टीन शेड में पढ़ने को मजबूर है। और ये है Arvind Kejriwal का शिक्षा मॉडल और ये है delhi model. इसको लेकर के बहुत ज़्यादा केजरीवाल सरकार की फजीहत देखने को मिली थी और लोगों ने ये सवाल उठाया था कि क्या यही है बेस्ट एजुकेशन मिनिस्टर का एजुकेशन मॉडल कि बच्चों को टीन शेड में पढ़ाया जा रहा है, जहां पर टीचर्स भी ठीक तरीके से अवेलेबल नहीं रहते। इसी के साथ ही एक केस पहले सामने आया था कि कैसे मोहल्ला क्लिनिक में जो सिरप की डोज थी उसकी वजह से 16 बच्चे बीमार हो गए थे और 3 बच्चों की मौत हो गई थी। तो ये तमाम चीज़ें लगातार Arvind Kejriwal के सरकार में खुलती जा रही है उनकी पोल और इसी के साथ ही वो अभी गुजरात चुनाव पर उन्होंने खासा ध्यान दिया है। आपको बता दें कि एक छात्र इस शो के दौरान ये भी पूछता है कि अभी हाल ही में कांग्रेस पार्टी ने आरोप लगाया है आप पर कि जिस तरीके से पंजाब में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान एक ऑटो ड्राइवर खड़ा होता है और वो आपको अपने घर खाने के लिए इनवाइट करता है, और सेम यही पैटर्न गुजरात के प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी देखने को मिला था, जहां पर एक ऑटो ड्राइवर आपको खाने के लिए इनवाइट करता है और आप उनके घर भी जाते हैं। तो क्या ये पब्लिसिटी स्टंट है, क्या ये प्री प्लानिंग है, प्री कोरियोग्राफ चीजें हैं जो कि इस तरीके से देखने को मिलती है? तो इस पर Arvind Kejriwal ये जवाब देते हैं कि कांग्रेस को भी ये चीजें सीख लेनी चाहिए। तो इसको लेकर भी लोग सवाल उठा रहे हैं कि हर जगह Arvind Kejriwal जाते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, तो अचानक से ये ऑटो ड्राइवर कैसे आ जाता है और उन्हें खाने के लिए इन्वाइट भी कर देता है और Arvind Kejriwal बाकायदा अपने पूरे कैमरा और टीम को लेकर के वहां पर पहुंच भी जाते हैं। इसी के साथ ही कई लोगों ने NDTV पर भी सवाल उठा दिया और लोग ये भी कह रहे हैं कि NDTV ने Arvind Kejriwal की इमेज चमकाने की ठान ली है और इसके लिए बाकायदा उन्हें पैसे भी लिए हैं, ये भी तमाम चीजें कही जा रही है। इसी के साथ ही ये भी पूछा गया था कि Arvind Kejriwal जितना काम नहीं करते उससे ज्यादा अपने काम का जिक्र करते हैं, यानी कि एडवर्टाइजमेंट करते हैं। इस चीज को लेकर भी सवाल उठाया गया। तो इस पर Arvind Kejriwal ये कहते हैं कि अगर हम काम करेंगे तो चीजों को दिखाना भी हमारा फर्ज बनता है, यानी कि काम करने के साथ ही साथ वो उससे दुगने और तिगुने दामों पर अपने एडवर्टीजमेंट भी लगाते हैं। इसी के साथ ही जिस तरीके से टीचर्स ने यह मुद्दा उठाया, छात्रों ने यह मुद्दा उठाया लाइव शो के दौरान, तो कहीं ना कहीं Arvind Kejriwal की पोल इससे खुल गई और जो तमाम टीचर्स धरने पर बैठे हैं लगातार अपनी फंडिंग और सैलरी में कटौती को लेकर के, तो इससे कहीं ना कहीं ज़्यादा लोगों तक उनकी ये बातें भी पहुंचेगी, उनका ये कहना रहा है। शिक्षकों की जो पुरानी बाइट अगर हम देखें तो उनमें वो साफ-साफ कहते हैं कि कैसे उन्होंने Manish Sisodia के घर के बाहर भी धरना दिया, सीएम Arvind Kejriwal के घर के बाहर भी धरना दिया, लेकिन इसके बावजूद किसी ने हमारी कोई बात नहीं सुनी। और लाइव शो में Arvind Kejriwal कहते हैं कि मुझे इसके बारे में कोई पता नहीं। फिलहाल आपकी इस खबर पर क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। आगे की और भी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।